हेलो गाइस, अगर आप लोगों के बैंक में बार बार ecs रिक्वेस्ट हिट की जा रही है, जिसकी वजह से आपका बैंक या तो माइनस में होता चला जा रहा है या फिर आपके बैंक में जो भी पैसा पड़ा होगा वो ऑटोमेटिक कट होता चला जा रहा है, तो आप लोग कैसे इस ecs रिक्वेस्ट को कैंसिल कर सकते हैं इसके बारे में फुल डिटेल में बताऊंगा और बड़ी आसानी से आप लोग ecs रिक्वेस्ट को कैंसिल कर सकते हैं। ecs रिक्वेस्ट जिसको बोलते हैं ऑटो डेबिट, इसको तीन नामों से जाना जाता है, इसके बारे में आप लोग जान लीजिए। इसको बोलते हैं ecs मेंटेन्ड, उसके अलावा बोलते हैं ach, उसके अलावा बोलते हैं nach। दोस्तों ये तीन नामों से जाना जाता है। अब बात करते हैं कि ये दोस्तों किस तरीके से एक्टिवेट होता है। इसमें दोस्तों प्रोसेस तीन होते हैं, वो तीनों को आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। ये पहला आता है म्यूचुअल फंड PIOS। अगर आप लोग इसको एक्टिवेट करते हो तो इसके थ्रू आपके बैंक से पैसा कटेगा जो कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं। सेकंड आता है अगर आपके पास में प्रीपेड सिम है, क्योंकि प्रीपेड सिम में मंथली बिल आता है तो उसका बिल आपके बैंक से ये डायरेक्ट काट लेते हैं, इसमें भी ecs ऐड होता है। और तीसरा जो 99% लोग यूज़ करते हैं वो है लोन। अगर आप लोग किसी भी कंपनी से या बैंक से लोन लेते हैं वो ecs के थ्रू आपके बैंक से पैसा काटती है। तो इन सभी को आज मैं कैंसिल करना बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग इन सभी को कैंसिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं म्यूचुअल फंड का और प्रीपेड सिम का हम लोग किस तरीके से ecs रिक्वेस्ट cancel कर सकते हैं। तो ecs रिक्वेस्ट cancel करने के लिए आप लोगों को कुछ भी नहीं करना होगा, आप लोग को बैंक में विजिट करना है, प्राइवेट बैंक हो या फिर आपकी गवर्नमेंट बैंक हो, वहाँ से ecs cancellation का एक आपको फॉर्म मिलेगा, वो फिल करके जमा कर देना है। किस डेट को आपका ये ecs रिक्वेस्ट भेजी जाती है और किस डेट को आपके बैंक से ये पैसा कटता है, वो डेट आप लोगों को मेंशन करके वहाँ पे सबमिट कर देना है। आपका म्यूचुअल फंड का और प्रीपेड सिम का जो ecs होगा वो बड़ी आसानी से वहाँ पे कैंसिल कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे लोन की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। इसमें दोस्तों आपके साथ में दो कंडीशन हो सकती हैं, सॉरी तीन कंडीशन भी होंगी। जो तीसरी कंडीशन है वो आपको मैं इस वीडियो में बता दूं। सबसे पहले अगर आपकी प्राइवेट बैंक है तो आप लोग कस्टमर केयर के थ्रू ही ecs रिक्वेस्ट cancel करा सकते हैं। बाई चांस कस्टमर केयर आपका कैंसिल करने से मना कर देता है तो मैं जो दो कंडीशन है उनके बारे में बताऊंगा, उसको फॉलो करेंगे तो आपका ecs रिक्वेस्ट cancel हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं गवर्नमेंट बैंक की, क्योंकि 99% लोगों के पास में गवर्नमेंट बैंक है। गवर्नमेंट बैंक में आप लोग किस तरीके से ecs रिक्वेस्ट को कैंसिल कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ecs cancel करने के लिए आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा। अगर आपका एक्टिव लोन चल रहा है तो उसको आप लोगों को क्लोज करना पड़ेगा, वहाँ से आप लोग को लोन की एनओसी लेनी होगी। उसके बाद में बैंक में सबमिट करके आप लोग को एक एप्लीकेशन लगा के वहाँ पे ecs cancel करा सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों के पास में एनओसी नहीं है फिर भी आप लोग इसको कैंसिल करना चाहते हैं तो उसका एक सिंपल सा और सीधा सा तरीका है, आप लोगों के पास में नेट बैंकिंग होनी चाहिए। अगर आपके पास में नेट बैंकिंग नहीं है तो आप लोग अपनी बैंक का यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए कि नेट बैंकिंग कैसे क्रिएट की जाए या फिर नेट बैंकिंग का पासवर्ड या यूज़र आईडी कैसे हम लोग बना सकते हैं। इसके बारे में डिटेल में आप लोग को यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी, आप लोग वहां से देख सकते हैं। और यहाँ पे बात करते हैं नेट बैंकिंग अगर आपके पास में है तो आप लोग किस तरीके से कैंसिल कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट बैंक के लिए भी है और ये प्राइवेट बैंक के लिए भी है। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल का स्क्रीन ऑन कर लेता हूँ, आप लोगों को दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर ली है, आप लोग देख सकते हैं, लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, नेट बैंकिंग आपकी कोई भी बैंक हो, आप लोग नेट बैंकिंग ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद में यहाँ पे आप लोग को यूज़र आईडी पासवर्ड वगैरह डाल देना है। अगर आपका नहीं है तो यूट्यूब पे देख लीजिए, मैंने पहले बता दिया। यहाँ पे आपको साइड में एक देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन पे ध्यान देना है, सर्विस रिक्वेस्ट। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं नेट कैंसलेशन यानी NACH cancellation का ऑप्शन आ रहा है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर और ईमेल आईडी पे एक पासवर्ड आएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो वो यहाँ पे आप लोग को सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके जितने भी ecs रिक्वेस्ट ऐड होंगे तो यहाँ पे शो कर देंगे। प्रेजेंट टाइम पे मेरा कोई भी लोन नहीं है, ऑटो डेबिट मैंने किसी को भी नहीं दिया है, ecs के लिए अप्रूव किसी को नहीं करवाया है, इस वजह से यहाँ पे ब्लैंक दिखा रहा है। अगर आपका कोई भी लोन होगा एक्टिव जिसका ecs ऐड होगा यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। अगर आप लोग उसको कैंसिल करना चाहते हैं तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद में वहाँ पे डिलीट या फिर कैंसिल करने का ऑप्शन आएगा, आप लोग को उस पर क्लिक करना है, वहाँ से आप लोग बड़ी आराम से कैंसिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आप लोग को बता दिया कि किस तरीके से आप लोग कैंसिल करना है। यहाँ पे अगर आपके काफ़ी सारे हों, दो तीन, तो आप लोग सब में मार्क करके एक साथ उनको भी डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग कुछ इस तरीके से ecs cancel कर सकते हैं नेट बैंकिंग के थ्रू। अदरवाइज अगर आप लोग कोई और तरीका जानते हैं, जैसे कि आप लोग सिग्नेचर चेंज कर सकते हैं। सिग्नेचर लेकिन चेंज करने में एक प्रॉब्लम होती है, अगर आप लोग अपना चेक वगैरह डालते हो और चेक आपका बाउंस हो जाएगा तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। तो अभी मैं इस टाइम पे रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लोग सिग्नेचर वगैरह चेंज कीजिए। आप लोग नेट बैंकिंग के थ्रू अपना जो ecs रिक्वेस्ट है वो कैंसिल कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे कैंसिल करने का, आप लोग वहां पे कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि अगर आप लोगों के पास में नेट बैंकिंग नहीं है, ऐसे आप लोग अप्लाई करेंगे कैंसिल करने के लिए तो आप लोग को वहां पे एनओसी दिखानी पड़ेगी। एनओसी नहीं होगी तो आपका ecs रिक्वेस्ट कैंसिल नहीं होगा। अगर आप लोग नेट बैंकिंग के थ्रू करते हैं तो हंड्रेड 101% आपका ecs रिक्वेस्ट कैंसिल हो जाएगा। आई होप दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट मैं आप तक पहुंचाता रहूं।